जानते हैं कि computer को कैसे चलाते हैं, power button हम on कर देंगे, जैसे on करेंगे तो automatic हमारा computer start हो जाएगा, तो आप देख पा रहे हैं हमारा computer start हो गया और यह पूरे area को desktop बोलते हैं, जो यहां पर आप picture देख रहे हैं, इनको icons बोलते हैं, यहां पर आप जो bottom पर horizontal line देख रहे हैं, इसको एक निश्य तुद्देश के लिए बनाया जाते हैं, अगर हमको किसी भी software को open करना तो इस पर हम दो बार double click करेंगे, तो मैं यहां पर Google Chrome पर दो बार double click कर लेता हूं, इसलिए Google Chrome जो है, इंटरनेट चलाने के लिए use में लाया जाता है, तो और इसको close करने के लिए यहां प